कि चल लो बच्चो तो आज हम लो math में second chapter continue करें, linear equation in one variable देखो इस chapter में हमने कल linear equation in one variable किसे कहते है वो समझा था और उसकी exercise 2.1 भी देखी थी हमने exercise 2.1 में क्या था कि उसमें clearly आपको equations दी गई थी equations ही थी न वो सब जिसमें आप लोग variable की value डून रहे थे x की value y की value, p की value सब की values आप लोग find कर रहे थे न उसमें exercise 2.1 में ऐसा था आज हम लोग exercise 2.2 शुरू करें जिसमें exercise 2.2 में हम लोग वही sums देखेंगे, same questions लेकिन अभी आपको equation directly बनी हुई नहीं होगी, आपको directly equation नहीं बनी हुई है उसमें आपको problem sums दिये हुएं और आपको equations बनानी है ठीक है न, problem sums दिये हुएं और equations तयार करनी हैं आपको तो देखो, इसमें हम लोग 2.2 में question number 1 से शुरू करें जैसे कि यहां दिया हुए है कि if you subtract 1 upon 2 from a number and multiply the result by 1 upon 2 you will get 1 upon 8 then what is the number क्या दिया हुए है कि if you subtract 1 upon 2 from a number मतलब देखो कोई number है कौन सा number नहीं पता है तो जो number नहीं पता हो तो उसको हम लोग क्या करते हैं कि उसको x suppose करते हैं last day राता था न, को ऐसा कि let the number be x ऐसा कहते हैं न, हम लोग कि suppose कोई number x है तो क्या दिया हुए है कि if you subtract 1 upon 2 from a number कि उस number में से 1 upon 2 subtract करना है मतलब कोई number x उसमें से 1 upon 2 subtract करना है तो उसमें से minus 1 upon 2 करेंगे ऐसे किया न, कि minus 1 upon 2 उसमें से करेंगे and multiply the result by 1 upon 2 और इसको इसको फिर 1 upon 2 से multiply करेंगे, multiply the result इसका मतलब इस पूरे को जो minus आएगा मतलब पूरा जो minus आएगा न उसको फिर 1 upon 2 से multiply करेंगे ऐसा लिख सकता है न, जो sentence में है वैसे ही लिख सकता है न, हम लोग कि कोई number x उसमें से 1 upon 2 minus करेंगे और उसको फिर 1 upon 2 से multiply भी करेंगे then you get 1 upon 8 तो हमें you get 1 upon 8 मतलब कि answer 1 upon 8 मिलेगा answer 1 upon 8 मतलब कि equal to 1 upon 8 मिलेगा हमें then what is the number तो हमें यह x ढूंडना है यह number ढूंडना है तो क्या था पता है आपकी exercise 2.1 जो थी न, उसमें ऐसा question डारेकली बना हुआ था हम लोगों को अभी ऐसा question पहले बनाना है question पर से फिर उसको solve करने फिर solve दो ऐसा ही करेंगे जैसे कि देखो यह multiply है तो उसको हटाने के लिए दोनों तरब divide-divide करेंगे यहां माइनस है तो उसको हटाने के लिए फिर प्लस प्लस करेंगे करते हैं कि नहीं ऐसा सॉलूशन दो ऐसे ही करेंगे जैसे हमेशा करते हैं तो इन सभी सम्में आप एक्सेसाइज 2.2 के सभी इक्वेशन में पहले आपको सॉल करना है मतलब यह इक्वेशन बनानी है फिर उस पर से एक्स की वैलिव डूननी है तो देखो आप जैसे इसका सॉलूशन लिखें हम लोग तो ऐसे लिख सकते हैं कि लेट द नंबर भी एक्स यह तो पहले ही लिखते हैं कि चलो वह नंबर ए माइनस करें मतलब कि एक्स मेंसे वन अपॉन टू माइनस करें एक्स माइनस वन अपॉन टू एंड रिजल्ट इस मॉल्टिप्लाइबाए वन अपॉन टू क्वेशन देते जाना नहीं तो बुक साथ में लेकर बैठना कि दो क्वेशन इस मॉल्टिप्लाइड वाए वन मादलब यह पूरा ब्रेकेट में फिर multiply one upon two और equal to equal to one upon eight जो उसमें लिखा हुथा न कि multiply by one upon two करो then you get one upon eight तो हमें answer one upon eight मिलेगा तो अब इसमें x की value डूणनी है तो क्या करते हैं x के साथ जो number हो वो एक एक करके हटाते है x के साथ ये भी है minus one upon two और ये multiply में भी है one upon two तो पहले न ब्रेकेट के बाहर वाला हटाते है यह दिया हम तो भले plus minus अंदर पहले दिया हुए लेकिन पहले bracket के बाहर वाला number हटाएंगे तो ये one upon two हटाएं तो उसको क्या करेंगे one upon two हटाने के लिए उसको two से multiply करेंगे पड़ेगा multiply two और rule क्या है कि इस तरफ अगर multiply two करो तो इस तरफ भी multiply two करना पड़ेगा means multiply two to both side दोनों तरफ multiply करेंगे मतलब इस तरफ ये x minus one upon two वही रहेगा ये भी one upon two वही रहेगा उसके साथ ये multiply two करेंगे और ये जो one upon eight है उसके साथ भी multiply two करेंगे ये हो गया multiply है तो अब देखो ये x minus one upon two जो ब्रेकेट में है ना वही रहेगा ब्रेकेट हट जाएगा इस तरफ ये two और ये two cut ये two two cut अब बाकी बचा से one वह one लिखते नहीं है इसलिए तो ये cut कर दिया ना two two cut कर दिया बचा सि और इस तरफ तो इस तरफ one upon eight multiply two तो इसको cut करेंगे ये two से cut होगा ना कि two fours are eight two fours are eight मतलब यहां बचा one upon four यहां क्या बचा answer one upon four बचा means x minus one upon two equal to one upon four यहा है ना answer अब अब x के साथ यह one upon two है x के साथ यह one upon two है इसे हटाने के लिए क्या करना होगा कि यह minus one upon two है ना तो हटाने के लिए इसको plus one upon two करेंगे हम लोग माइनस को हटाने के लिए प्लस में करेंगे so now adding 1 upon 2 to both side now अब लिखेंगे ना इसके बाद वाला step के अब दुनों तुरफ 1 upon 2 plus करें मतलब जो पहला है ना x minus 1 upon 2 x minus 1 upon 2 उसमें भी plus 1 upon 2 करें और पीछे 1 upon 4 उसमें भी plus 1 upon 2 करें ठीके ना x minus 1 upon 2 में भी ये 1 upon 2 और ये 1 upon 4 में भी 1 upon 2 तो इस साइड ना ये 1 upon 2 1 upon 2 कट हो जाएगा minus 1 upon 2 plus 1 upon 2 कट बचेगा सिर्फ x सिर्फ x बचा और यहां तो यहां इसका जब plus करना है ना अब ये इस्टाब ध्यान देना बहुत ध्यान देना कि इनका जब plus करना है तो इनके plus करने के लिए denominator सेम होने चाहिए denominator सेम करने के लिए 4 और 2 का क्या करना पड़े क्यों ने लुद कहिए आप लोगों को याओ आए फिर वह रफ में आप लोग 4 मिला, क्या मिला LCM आपको 4 मिला, ऐसा रफ मैं करता है ना, जब भी ऐसा प्लस या माइनस करना हो, उसे प्लस माइनस, मल्टिप्लाइ में नहीं, तो नीचे के डिनोमिनेटर सेम होने चाहिए, और सेम करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, उसका LCM करेंगे, तो 4 और 2 का LCM 4 ही मिला, तो इन दोनों को हमें 4 बनाना है, तो यह जो 4 है ना, 4 को 4 बनाना हो, तो उसको 1 से ही मल्टिप्लाइ करते हैं, किस से मल्टिप्लाइ करेंगे, 1 से, और यह जो 2 है ना, वो 2 को अगर 4 बनाना हो, तो उसको किस से मल्टिप्लाइ करेंगे, 2 से मल्टिप तो क्या होगा 1,1 & 1 वो यहां लिखते है यह 1 1 & 1 और 2 को इस 1 के साथ multiply करें तो 2 1 & 2 2 1 & 2 विन्स हुजाएगा 1 plus 2 और नीचे तो नीचे दोनों का LC M क्या है यह उपर लिखा ना हमने दोनों का LC M क्या मिला फोर ? नीचे उमने 4 लिखा ऐसे प्लस करना हो तो ऐसे LCM करके प्लस करेंगे न Means यह 1 प्लस 2 अपान 4 तो 1 प्लस 2 कितना होगा 3 3 अपान 4 तो जो मैं X की value डूणने थी न वो number जो डूणना था वो number कितना मिला 3 अपान 4 मिला समझाया न जो problem sum दिया हुआ था उसमें पहले हमने यह equation बनाई और equation बनाने के बाद फिर उसे यह solve किया आया बाद समझ में अब ऐसे ही देखो इसका second question अब सब question ऐसे ही है और लेकिन हर एक में थोड़े थोड़ा difference है तो वो difference बहुत ध्यान देना अब जैसे हम लोग second question में चलें तो second question में है the perimeter of the rectangle swimming pool is 154 meter एक rectangular swimming pool है कि उसका perimeter 154 है perimeter मतलब कि यह 4 border का total यह 4 side का total उसे perimeter कहते है न कि यह 4 side का total 154 है its length is 2 meter more than twice its breadth उसकी length वो breath से 2 meter more than twice twice मतलब कि double से 2 meter more double से 2 ज्यादा उसकी length जो है न वो breath से double से 2 ज्यादा है then what are the length and breath of pool तो हम उसके length और breath find करनी है तो इसमें क्या दिया बता है कि length वो breath से double और उससे भी 2 ज्यादा है तो इसका मतलब यह जो breath है न कि समझे उस breath को हम लोग कहें x है कि breath कितनी होई x तो length कितनी होगी पता है कि length उसकी double twice न है length उसकी double double मतलब twice तो यह x की double कितनी हो जाएगी two x होगी कि वो length है वो two x है और उसमें two more two more मतलब दो ज्यादा मतलब कि two x में भी और two plus मतलब जो हम लोग suppose करते है न तो length कितना suppose होगा sorry breath कितना suppose होगा x यह breathe को x से suppose करेंगे तो length कितना suppose होगा two x plus two two x plus two मतलब कि उसके double से भी दो ज्यादा double मतलब two x और उससे दो ज्यादा लिखावाले two meter more than twice समझे और perimeter one 54 है तो perimeter one 54 है तो उसके हिसाब से हम लोग length और breed डूनेंगे तो अब देखो इसका solution कैसे लिखे हम लोग तो सबसे पहले लिखेंगे कि let the breed be x के suppose के breed हम लोग x सबस्कर रहे तो दे लेंथ विल बी two x plus two तो लेंथ कितनी हो जाएगी two x plus two हो जाएगी ऐसे होगी न हमने बता न कैसे तो लेंथ कितनी suppose हो जाएगी two x plus two अब आगे दिया हुआ है कि perimeter of swimming pool वो perimeter 154 दिया हुआ न तो यह rectangular है तो rectangular में perimeter की formula क्या आती है तो rectangle में perimeter की formula आती है two और b उस पर यह value लिखेंगे यह length और यह break तो इसको लिखें ज्यान देना यह step में हम लोग लिखें तो यह step में यह two तो वही रहे बाहर कि यह l यह l मतलब length तो length यहां कितनी है two x plus two तो length की जगे पर लिखेंगे two x plus two plus b plus b मतलब breath तो breath कितनी हमने suppose की x तो breath की जगे पर लिखेंगे x तो यह जो है न two multiply l plus b तो यह two multiply l पे यह two x plus two और breath पे x equal to 154 तो अब next step में यह बाहर का two वही रहेगा अंदर है ना x x का plus हो जाएगा मतलब कि यह जो two x है और यहां x है तो two x plus x three x three x और यह two वही जो like terms होते है ना वो x x का ही plus होगा तो यह हो जाएगा three x plus two equal to यहां यह 154 ही स्रीबात ना तो अब यह आपमारी equation बन गई यह हमारी complete equation बने इसमें अगर x की value find करनी है तो उसके साथ जो जो number है ना वो number हम लोग एक एक करके हटाएंगे जैसे देखो सबसे बेले bracket के बाहर वाला number हटाते है यह two bracket के बाहर यह two हटाएंगे तो यह जो two है वो कहां इस bracket के multiply में है ब्रेकेट के multiply में है two तो उसको कहां ले जाना पड़ेगा हमें divide में ले जाना पड़ेगा multiply में है तो divide में ना मतलब सबसे पहले dividing two from both side दोनों तरफ divide करेंगे तो जो पहला है two bracket में three x plus two यह two bracket में three x plus two उसको भी two से divide करेंगे और equal to यह one fifty four उसको भी two से divide करेंगे बरबर तो यहां पे two two से divide करेंगे तो यह पहला two two cut हो जाएगा यहां बचेगा सिर्फ three x plus two और दूसरी तरफ यह one fifty four को two से divide करेंगे तो answer मिलेगा 77 ऐसे मिला ना अब जो x की value हटा नहीं है तो क्या करना होगा हमें कि अब यह इसे solve करेंगे यहां जैसे यह plus two है वो plus two को minus करेंगे हम लोग x के साथ अब पहले यह two हटाएंगे ना तो यह two है तो दोनों तरफ हम लोग minus करेंगे ठीक है ना तो हम लोग अब next step में लिखें जान देना next पर लिखें हम लोग तो ऐसे होगा कि now subtracting two from both side कि अब दोनों तरफ two two से minus करें मतलब जो three x plus two है ना उसको भी two से minus करें और दूस minus होगा ना तो इस तरफ यह plus two और minus two cut हो जाएगा two two से minus किया तो plus two और minus two cut बचेंगा सिर्फ three x और यहां 77 में से two minus तो यहां मिलेगा 75 तो अब यह जो मिला ना इसमें जो x की value अब find करनी है तो उसका अब यह three हटाएंगे हम लोग अब यह three हटाएंगे तो three कैसे x के साथ multiply में है तो दोनों तरफ डिवाइड करेंगे तो अब डिवाइडिंग three from both side ठीके ना इक एक करके सब नंबर अटाया ना पहले टू से डिवाइड किया फिर यह two से minus किया फिर अब यह three हटा रहें three से डिवाइड तो यहां पर three x three x को भी three से डिवाइड और 75 को three से डिवाइड करें तो answer बचेगा 25 तो x equal to कितना मिल गया 25 तो देखो आपको जो ब्रीथ और length फाइंड करनी थी ना तो अब आप लोग इसमें लिख सकते हो answer तीके न मैं यहां लिख रहा हूँ आप अच्छी तरह से नीचे लिखना क्या आप लोग ऐसे लिख सकते हो के ब्रीथ कितनी मिलेगी b equal to हमने x suppose किया था बी को x suppose किया था ना तो उसकी value मिल गई हमें 25 मीटर मतलब ब्रीथ मिल गई 25 मीटर और उसके साथ जो length find करनी हो तो length को आपने suppose किया था 2x plus 2 ऐसे suppose किया था ना 2x plus 2 इसका मतलब कि यह 2x की जगे पे क्या लिखा जाएगा तो x की जगे पे लिखा जाएगा 25 और फिर plus 2 मतलब answer उसमें क्या मिलेगा कि देखो यह 2 multiplied 25 है ना तो 2 multiplied 25 हो जाएगा कितना 50 मिलेगी 52 मिलेगी तो ब्रीथ मिल जाएगी 25 और लेंथ मिल जाएगी 52 मीटर इसे लेंथ और ब्रीथ दोनों मिल गई ने इससे जाना है ने किसे solve किया अब ऐसे question 3 को solve करें question 3 में भी ऐसा है कि the base of isocelis triangle is 4 upon 3 cm the perimeter of triangle is 4 2 upon 15 cm then what is the length of either of the remaining equal sides क्या दिया हुआ है कि the base of isocelis triangle isocelis मतलब क्या कहलाता है मतलब ऐसा triangle कि जिसकी यह दो साइड सेम हो जिसकी दो साइड सेम हो तो उसे isocelis triangle कहेंगे तो दिया हुआ है कि कोई यह triangle है isocelis जिसमें यह दो साइड सेम है उसका base base मतलब यह side यह नीचे वाली side वह दी गई है 4 upon 3 उसका base दिया हुआ है 4 upon 3 and the perimeter of triangle is 4 2 upon 15 और यह क्या दिया हुआ है perimeter perimeter मतलब तीनो साइड का total यह तीनो साइड का total दिया हुआ है 4 2 upon 15 then what is the length of either of the remaining equal side तो यह दोनों जो equal side बाकी है यह दोनों की value डूननी है इसकी value तो दी गई है 4 upon 3 तीनों का total भी दिया हुआ है यह तो हमें यह दोनों equal side कितने कितने की होगी यह डूनना है तो जो डूनना होसे हम लोग क्या suppose करते है एक से suppose करते है ना तो हम लोग यहाँ पे लिखे है के let the length of equal side be x के जो equal side से है उसे क्या कहें x कहें ट्राइंगल में जो दो side equal होगी उन दोनों को क्या माने x x माने तो यहाँ आपको perimeter दिया हुआ है तो perimeter मतलब क्या perimeter मतलब तीनों side का total मतलब यह दोनों side और नीचे base तो यह दोनों side को हमने क्या माना x तो यह दोनों side मतलब x plus x और नीचे यह base मतलब x plus x plus base equal to हमें perimeter दिया हुआ है यह 4 2 upon 15 question में दिया हुआ था ना perimeter तो अब इनका solution लिखे न तो यहाँ देखो x plus x x plus x हो जाएगा 2x यह 2x plus base तो base भी आपको question में दिया हुआ था base कितना दिया हुआ 4 upon 3 दिया हुआ ना इसकी side कितनी थी तो वह दिया हुआ था 4 upon 3 equal to solution करें तो यह mix fraction है इसको solution करोगे तो कैसे होगा कि यह हो जाएगा ना 15 multiply 4 और उपर 2 plus 6 तो 15 4 जा 15 4 जा 60 और 60 और 2 62 means 62 upon 15 तो यह value क्या मिली 62 upon 15 तो यह आपके पूरी equation बन गई ना यह equation बनी ना अब इसको solve करेंगे solve करने के लिए वही कि X के साथ जो जो नंबर है उसको हटा दे जाए जैसे X के साथ पहले यह है नो 4 upon 3 तो यह plus 4 upon 3 हटाने के लिए क्या करना होगा माइनस करना होगा तो यहां लिखेंगे के subtracting 4 upon 3 from both side दोनों तरफ माइनस करना होगा तो यहां जो 2X plus 4 upon 3 है उसमें भी यह minus 4 upon 3 करेंगे इक्वल डू के इस साइड भी करेंगे और यह 62 upon 15 है उसमें से भी यह minus 4 upon 3 करेंगे तो इस तरफ अगर यह minus करोगे न तो plus 4 upon 3 minus 4 upon 3 कट हो जाएगा यहां बचेगा सिर्फ 2X यहां सिर्फ 2X बचा और इस तरफ अगर देखोगे तो यहां 15 और 3 है यहां पर अगर minus करना है तो पहले denominator सेम होना चाहिए इकोल होना चाहिए न जैसे पहले भी किया था अगर equal नहीं है तो क्या करना पड़ेगा LCM करना पड़ेगा कि 15 और 3 का LCM जैसे आप लोग करते हो न वैसे ही कि यहां 15 और 3 का LCM करेंगे तो पहले 3 से divide यह 3 5 जा 15 और यह 3 1 जा अब 5 से divide तो यह 5 1 जा और यह भी 1 जा तो इनका multiply 3 multiply 5 तो 3 multiply 5 हो गया 15 मतलब LCM 15 ही हुआ तो यहां दोनों को 15 बनाने के लिए यह 15 है उसको 1 से multiply करेंगे किसे multiply करें 1 से और यह जो 3 है वो 3 को 15 बनाना हो तो किसे multiply करना होगा 5 से multiply करना होगा मतलब इस 1 को अगर उपर भी multiply करें इसको 1 से multiply वो उपर भी करें तो 62 1 जा 62 ही रहेगा यहां पर और इस 5 को अगर उपर multiply करें तो यह 5 4 जा 5 4 जा 20 इसका मतलब यहां हो जाएगा 62-20 और upon में इसका LCM क्या upon में 15 और 3 का LCM कितना यह 15 तो LCM यह मिल जा 62-20 upon 15 तो अब जो इसका solution लिखोगे तो 62-20 कितना हो जाएगा 42 हो जाएगा तो अब next उसका solution लिखे कि 2x equal to 42 upon 15 यह solution मिला ना अब अब जो x से डूंडना है तो अब x के साथ क्या बचा यह 2 बचा तो यह 2 को हटाना पड़ेगा x के साथ यह 2 मल्डिपला में है तो उसको आठाने के लिए क्या करना होगा डिवाइड करना होगा कि now dividing 2 from both side दोनों दरफ यह 2 2 से डिवाइड कर देंगे मतलब जो पहला 2x है उसको भी यह 2 से डिवाइड equal to के यह 42 upon 15 है उसको भी 2 से डिवाइड अब 2 से डिवाइड मतलब क्या 2 से डिवाइड मतलब यह नीचे 2 लिखना होगा तो 2 से डिवाइड करना है तो उसको multiply 1 upon 2 भी लिख सकता है ना 1 upon 2 मतलब यह 2 से डिवाइड ही तो हुआ तो यहां 2 2 से डिवाइड करना है तो यह 2 2 cut बचेगा यहां x और इसका अगर करोगे ना तो इसमें 2 से यह cut हो जाएगा 2 से 42 cut होगा 2 21s हा मतलब उपर बचेगा 21 और upon में 15 तो यह x वैसे ही यह जो 21 और 15 है यह आगे फिर दोनों 3 3 से cut होंगे 21 और 15 यह दोनों 3 से cut होंगे कि इसको 3 से cut करो तो 3 7s हा 21 और इसको 3 से cut करो तो 3 5s हा मतलब answer मिल जाएगा 7 upon 5 x equal to कितना 7 upon 5 और यह 7 upon 5 को अगर mix fraction में लिखो 7 upon 5 को अगर mix fraction में लिखो तो x की value क्या मिल जाएगी 1 2 upon 5 ठीक है ना 7 को 5 से divide करोगे तो 5 बचेगा और upon में 5 तो यह मिल जाएगा ना हमें answer मतलब जो triangle में जो हम लोग isoscalage triangle बना रहे थे उसमें जो यह दोनों same side थी ना वो दोनों same side कितने की मिलेगी 7 upon 5 की यह तो 1 2 upon 5 की रवर ऐसे ही same question number 4 देखो कि question number 4 में ऐसे दिया हुआ है the sum of two number is 95 मतलब कोई दो number का total 95 है if one exceed the other by 15 find the numbers क्या दिया हुआ कोई दो number है कौन से number नहीं पता है कोई दो number का total 95 है और लिखा हुआ है कि if one exceed the other by 15 कि अगर एक number दूसरे से exceed मतलब जादा है 15 जादा है मतलब ऐसा कि समझे कोई एक number x है तो दूसरा number है ना उससे 15 जादा है 15 जादा मतलब दूसरा number x plus 15 होगा ऐसा ना कि अगर एक number x है तो दूसरा उससे 15 जादा x plus 15 और इन दोनों का total वो 95 दिया हुआ दोनों का plus कितना है 95 तो हमें वो number दूनने है तो देखो इसका solution लिखे हम लोग ऐसा ही बताएंगे कि let one number be x कि चलो कोई एक number को x माने so the other number will be x plus 15 तो दूसरे number को क्या मानेंगे x plus 15 मानेंगे 15 जादा ना x plus 15 so according to equation equation के हिसाब से क्या दिया हुआ था कि इन दोनों का plus 95 होगा equation question में तो ये दिया हुआ था कि इन दोनों का plus 95 होगा तो ये पहला number x और दूसरा number x plus 15 दोनों का plus वो कितना 95 x plus x plus 15 equal to 95 जो solution में ये x और x तो x और x है तो वो x की value एक एक करके हटाने पड़ेगी ना इसमें से तो इन में से x की value अगर find करनी हो तो पहले ये plus 15 को हटा है plus 15 को हटाने के लिए दोनों तरफ माइनस करना होगा means subtracting 15 from both side कि दोनों तरफ 15 15 subtract करेंगे माइनस करेंगे हम लोग तो यहाँ जो 2 x plus 15 है उसमें से भी 15 माइनस करेंगे 2 x plus 15 उसमें से 15 माइनस और दूसरी तरफ ये 95 में मे dürfen 15 माइनस और 95 में से 15 माइनस तो यहां पर देखो उस तरफ तो प्लस 15 और माइनस 15 कट हो जाएगा बचेगा सिर्फ 2x और यहाँ 95-15 करेंगे, तो कितना बचेगा, 70 बचेगा, बरवना, sorry, 80 बचेगा उसमें, तो देखो, अब इनका solution जो हम लोग लेखें आगे, तो next में ऐसा लेखेंगे ना, कि 2x इक्वल टू 80, तो अब इसमें x के साथ, यह 2 हटाना पड़ेगा, x डूढ़ना है, तो 2 हटाएंगे, यह 2 multiply में है, तो क्या करना होगा, divide करना होगा, so dividing 2 from both side, कि अब दोनों तरफ यह 2, 2 divide कर देंगे, तो इसका मतलब यह 2x है, उसमें भी 2 divide, और जो यह 80 है, उसमें से भी 2 divide, तो 2x में से 2 divide करोगे न, तो 2, 2 cut बचेगा सिर्फ x, और यह 80 में से 2 divide करेंगे, तो बचेगा 40, तो मतलब x equal to कितना मिल गया, 40 मिल गया, तो अब जो वो दोनों नमबर आपको लिखने हो न, दोनों नमबर लिखने हो, तो जो one number को आपने क्या suppose किया था, x, पहले number को आपने x suppose किया था था, तो वह x equal to कितना 40 के पहला number 40 मिल गया और दूसरे number को क्या suppose किया था x plus 15 दूसरे number को x plus 15 suppose किया था इसका मतलब उसमें से मिल गया हमें 40 plus 15 x की जगे पे 40 plus 15 equal to 55 वो कितना मिल जाएगा 55 मिला वरबर तो ध्यान आगे ना कैसे दोनों number fine करने हैं वरबर ना तो देखो यह जैसे हमने sums किये ना आज इसके कैसे पहले equation बनाना है फिर उसे solve करना है वरबर तो अब जैसे हमने question किये ऐसे ही इसी exercise के दूसरे questions हम लोग अगले videos में देखेंगे ओके टैंक यू